वो 1100 किलो विष्टो का सबसे बड़ा भीपक है उसमें 500 किलो यह आ सकता है और इतना इने उसकी बाती जो है 15 किलो की बाती है एक बाती जलती है तो ड्राइव मरीने तक जलेगा एक बाती है पांच बाती की विवस्ता कर सकते है एक बाती पंदरा किलो रुई की होती है नमस्कार सबस्टेंटिफोर इंडिया नीज चैनल जे आप लोगों का बहुत बहुत च्यागत है इस समय हमारी टीम मौजूद है अजुध्या के राम कथा कुंज में जिसे राम सेवक पूरम भी कहा जाता है यहाँ पर गुजराज से विष्तु का सबसे बड़ा दीप आया हुआ है जिसका वजल लगभट 1100 किलो का है आईए अभी हम आपको दिखाते हैं वो दीप और आपको बात कराते हैं जिसे ले करके गुजराज से आयो हुए हैं जो लोग उनसे बात कराते हैं आईए हमारे साथ बने रहे और आपको बतवाते हैं कि बिस्तु के इस सबसे बड़े दीप रामदीप की डिसेस्ता क्या है ये रामदीप राम मंदिर में अस्थापित किया जाएगा जहां कि वो अनवरत एक बार घी डालने के बाद पूरे बस जलता रहेगा आईए हमारे साथ बने रहे हम आपको दिखा रहे हैं बिस्तु का सबसे बड़ा दीप रामदीप यह आखंड़ दीप है, इसका नाम है स्री राम दीप, आपको लेचलते हैं दीप के पास और देखें, इसमें निखा हुआ है व्यात्रा आयाम, धर्म रच्चता, धर्म यात्रा महासंग ये दिप धर्म यात्रा महासंग केंद्रे कार जाले देन दयाल उपाद ध्यायमार्ग नई दिल्ली द्वारा प्रदत किया गया है देखें इसमें लिखा हुआ है बड़े-बड़े सब्दों में लिखा हुआ है च्री राम दीप और इसको डोनेट करने वाले हैं मनोरती पते प्रदान किया गया था लेकिन अभी राम मंदिर तक नहीं पहुचाया जा सका है यह देप अभी यही राम कवता कुंद में रखा हुआ है बताया जा रहा है कि इसमें एक बार रेशी घी से इस दिपक को भर देने के बाद यह दिपक अनवरत पूरे एक साल तक जलता यह भगवान स्री राम चंजी को यह उपहार में दिया गया है देखें जहां तक आए हम आपको पूरी सुनी दिखाते हैं देखें यह भारी भरकम दीप है जिसमें काफी कृषी भी लगेगा अभी इस दीप को राम जन भूम में अस्थापित में ही किया गया है आए अभी हम आपको मिलाते हैं जो इस भारी भरकम दीपक को गुजरात से ले करके आए हुए हैं आए अभी हम उन्चे बात कराते हैं और उनसे जानने का परियास करते हैं कि इस दीपक में कितना घील लगेगा और यह दीपक कीतने दिन तक दिलेगा और यह किसके द्वार सबसे बड़ा है उसमें 500 किलो गी आ सकता है और इतना हिने उसकी बाती जो है 15 किलो की बाती है और माती 15 किलो की उसके बाद ये दिपक अगर एक दबे जलता है तो एक माती जलती है तो डाई महीने तक चलेगा और उसकी जो है साड़े 3.5 फिट ऊची रहेगी अगर पांच माती जलेगी तो ये 30 दिन तिक जलेगा ये दिपक की विशेष्टा है ये दिपक जिस प्रकार स उसमें पित्तल है, SS है, MS है, Aluminium है, और अलग प्रकार का स्टील है और टामा है ओपर, यह उससे बनाया गया है दीपक अचाहिए पूरा टाइक भर जाने के बाद कितना जिंजलेगा यह उसकी यहां तक भरेगा तो यह जो भरेगा उसके बाद अगर एक माती जलती है तो डाइ महिने तक यह जलेगा अगर यह बाती पांच जलेगी तो तीस दिन तक यह दिपक जलेगा अचाहिए बेक्टिगत के राम जन्म भूमी के लिए ही ये बनाया गया है जी बहुत बहुत धन्यवाद जैस्री राम